एक करनल अपने जुनियर के वाइफ के साथ पैर में बढ़ जाता है और उससे अपसेस्ट हो जाता है इसके बात क्या होता है ये आज की मूवी में हम समझेंगे आज की मूवी है अपसेस्ट ये एक Korean मूवी है तो चली एकस्पलेशन स्टाट करते है इस मुवी का चो टाइम पिरेड है ये 1969 का है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मिल्टरी का सेलिब्रेशन चल रहा होता है यहाँ पर करनल किम भी होता है ये एक वार हिरो होता है इसने जंग में बहुत अच्छा वर्क किया होता है आज इसका इस सेलिब्रेशन चल रहा होता है इसका जो सीनियर होता है इसे बहुत सारे दारू बिला देता है यह जो है यह हमारा में क्यारिक्टर है इसका नाम कीम है कीम को इस सेलिब्रेशन में ज़्यादा इंटरेस नहीं होता वहाँ से बाहर आजाता है बाहर आकर अकिला ही बेटा हुआ होता है वहाँ कुछ उसके junior साते है या अपस में बाती करने लग जाते है यह कहते है किम का जो father in law है यही इसका senior है यह हमेशा उसकी तारिफी करता रहता है दूसरा कहता है कि एसा नहीं है वो सच में एक war hero है फिर दूसरा उसे कहता है कि मैंने कीम के बारे में कुछ सुना है कीम के बारे में कुछ rumors होती है यह सब कीम सुन रहा होता है अब next in में कीम उसके office में में दिखाये गया है वहाँ वह एक नए officer Woojin आया होता है उसकी अभी-भी बदली हुए होती है कीम इसके जो documents है यह सब review कर रहा होता है कीम Woojin को नहीं जानता कीम का जो और एक click होता है यह Woojin को जानता है वो कहता है कि तुम भी war में थे कीम interested हो जाता है और पोच्छता है कि तुम कहा थे कीम का click कहता है कि कमांडर के नीचे था पर एक कभी भी sub करने के लिए नहीं गया था कमांडर के सब काम Woojin करकर देता था इसलिए Woojin को कभी भी war में नहीं भेजा गया था वोजीन के किस से कीम को उसका click सुनाता है Woojin जो होता है यह कीम का बहुत बड़ा फैन होता है कीम ने वार में जो सब किया होता है इसके चर्चे दूर दूर तक होते है कीम ने भी यह सुने होते है और इसका बहुत बड़ा फैन बन चुका होता है कीम जब इसके फाइल रिव्यू कर रहा होता है तो यसे बुच्ता है कि तुमारी wife का नाम इस तरह से कैसे है बुजिन कहता है कि वो चायनेज है यसलिए ही यह है बुजिन की wife की bird date और kim की bird date यह दोनों same होती है इसलिए यह भी वो point कर कर देता है इसके बाद हमें kim का घर दिखाया जाता है इसकी वाइफ और वो यह दोनों डिनर कर रहे होते है इसकी वाइफ यहाँ बात कर रहे होती है लेकि इस तरह से वो और उसकी फ्रेंड सब काम अब करने वाली है किम की वाइफ और उसके जो फ्रेंड्स होती है यह एंजियो के लिए काम करती है इसके बाद रात में हमें दिखता है कि दोनों intimate हो जाते है यह दोनों baby के लिए try कर रहे होते है पर इन्हें हो नहीं रहा होता रात में फिर यह बात करने लग जाते है तो किम की wife उससे कहती है कि हमारे यहाँ और एक neighbor आये है यह वुजीन और उसके wife ही होती है किम की wife का नाम ली सुक है तो ली सुक बोलती है कि यहाँ जो neighbor आये है उन्हें भी बच्चा नहीं है यहाँ की जो wife है वो Chinese है ली सुक कहती है कि उन्हें भी बच्चे नहीं है इसलिए मुझे उनसे बात करनी का मन करता है ली सुक के सब friends को बच्चे और इसे बच्चे नहीं है तो यह अच्छे से उनसे बात नहीं कर भाती उसे लगता है कि वो वुजीन और उसकी जो wife है इससे वो अच्छा connect कर पाएगी ली सुक ने कीम को बोला होता है कि वुजीन की जो wife है यह birds बालती है किम को रात में जब नीन नहीं आ रही होती तो यह चलने लग जाता है चलते चलते वुजीन की घर पर आ जाता है यह जो भी सब birds है इन्हें हो देखता है वो cigarette पी रहा होता है तो यह धुआ वो birds पर छोड़ता है यह फिर वुजीन की wife आ जाती है इसका नाम जौंग होता है जौंग को भी नीन नहीं आ रही होती जौंग कीम से बोलती है कि ऐसा मत करो उन्हें अच्छा नहीं लगता वो उसे बुछते है कि क्या तुम birds को हेट करते हो कीम कहता है कि नहीं मैं सिर्फ उनका मजा लेना चाता था यह कहती है कि तुम फिर ठीक है यही से बुछती है कि क्या तुम आसपासी रहते हो यह कहता है कि हाँ और इसके बाद यह अपने घर में चले जाती है नेक सिन में कीम हमें डॉक्टर के पास आया हुआ दिखता है उसे mental illness होता है और इसके लिए गोलिया वगर लेता है यह डॉक्टर को बोलता है किसी को भी इस चीज़ के बारे में पता नहीं चलना चाहिए मुवे के फर्स्ट में हमें दो लोग दिखाए गए थे जो किम के बारे में बात कर रहे थे वो कहे रहे थे किम के बारे में मुझे कुछ पता है तो यही वो चीज़ होती है किम इसके बारे में बहुत ही insecure होता है किम वार में था बहुत सारे लोगों को उसे मारना पड़ा था इसी वज़े से वो disturbed हो चुका है अब Nixon में हमें दिखता है कि ली सुक एक hospital में आई है वहाँ कुछ काम कर रही है किम को भी उसने यहाँ बुला होता है वो और में जो जख्मी हो चुके है इन्हें motivate करने के लिए किम यहाँ आयो होता है यहाँ ली सुक ने Jean को invite किया होता है जॉंग से लि सूख बात करने लग जाती है और उसे पुछती है कि तुम्हें क्यों बच्चा नहीं है लि सूख केटी के वैसा कुछ भी नहीं है हमने सिर्फ ट्राइ ही नहीं किया है जब लि सूख एक पेशन्ट के पास बेटी हुय होती है तो patient उसे पास बुलाता है pillow के नीचे से एक चाकू निकलता है उसे मारने वाला होता है तब जॉंग उसे हटा देते है इसके हाथ में जॉंग आ जाती है और जॉंग पर वो चाकू लगाता है इसको लगता है कि अभी भी war में है और जो hospital है इसके enemies का है Kim उसके पास आता है और उस पर gun रखता है उसे कहता है कि इसे जाने दो तुम Korea में हो तुम अभी war में नहीं हो यह patient अभी बिलिव नहीं कर रहा होता Kim फिर अपनी gun रख देता है और कहता है कि प्लीज अभी यह चाको निकाल लो ये पैसन शान्त हो रहा है ऐसा हो दिखाता है पर वो कीम की गन ले लेता है वो अपने आपको मारने ही कोशिश करता है पर कीम उसे बचा रहा होता है यहीं इनकी हाता बाई में गोली चल जाती है और जॉंग के कंदे पर लग जाती है इससे किम गन ले लेता है जोंग को फिर हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया जाता है इसके बाद हमें जो सब हाउस वाइबस होती है यह बात करते हैं यहाँ पर एक वाइबस जो दिये यह हमेशा रूमर्स फिलवाती है यह कहती है कि मुझे जाइनीज वाइबस पसन ने आ रही जो रूड वेटरस होते हैं उसी तरह से मुझे यह लगती है यह स्पेशन ने गोली चलाई थी उसे अरेस्ट कर लिया जाता है वुजीन इसके पास जाता है उसे बहुत मारता है किम वुजीन को बुलाता है उसे कहता है कि इसे इतना मानने कोई भी जरूद नहीं है वुजीन कहता है कि अगर तुम किसी को मारते हो तो बहुत सारी चीज़े तो भी मिल जाती है उजिन कहता है कि आपको इतना सारा ट्रबल उठाना पड़ा तो इसी वज़े से मैं उसे मार रहा था उसके वाइफ को ओली लगी है इसी इसे जादो कुछ फरक नहीं पड़ता यह सिर्फ गिम को इंप्रेस करने के पीछे पड़ा हुआ होता है अब नेकसिन में हमें दिखता है कि जॉंग बेड़ पर होती है उसकी मदर उसे देखने के लिए आती है जॉंग अपनी मदर को कह रही होती है कि प्लीज फिर से मुझे मिलने के लिमत आना इन दोनों के रिलेशनशिप सही नहीं है वहाँ पर गिम भी आता है उसके लिए फूल लेकर आता है जॉंग जब फूल देखती है तो कहती है कि फूल मुर जा जाएंगे इसे पानी की जुरूत है वहाँ से फिर किम जाता है और डॉक्टर के पास आता है उसके पास एक बास लेता है उसमें पानी भरता है और कुछना को जुगाड करकर ये फूल उसके पास लेकर आता है किम फिर फेस से जॉंग के पास आता है उसने उसके लिए एक केक लाया होता है वो उसे खिलाता है जॉंग की इरिंग गिर कई होती है ये किम के पास होती है ये उसे लाकर देता है ये खुद पहन नहीं सकती है तो इसे वो पहन आता है निक जिन जब आता है तो किम जॉंग के बारे में ही सोच रहा होता है इसी न्यूज मिलती है कि म्यूजिक रूम का जो ओनर है वो पकड़ा जा चुका है एक्चुन में कमांडर इसकी जो वाइफ हो थी इन्हें डांस लेसन दे रहा होता है ये इलिगल ये सब कर रहा होता है तो इसे वो पकड़ लिते किम का फ्रेंड होता है तो किम इसे बचाने के लिए चला जाता है इस पर जो भी सब charges वगरा होते हैं इसको वो drop करवाने के लिए बोलता है Kim का junior भा होता है Kim जा रहा होता है तो वो कहता है कि तुम्हें भी नाचना पसन होगा Kim इस पर चीर जाता है उसके पास आता है और कहता है तुम क्या बोल रहे हो इस पर तुम ध्यान रखो Kim वार में बहुत ही dangerous था तो यह इससे डर जाता है Kim फिर उसके friend के साथ music room में आ जाता है यह तोनों वहाद चिल कर रहे होते हैं बाते कर रहे होते हैं Kim जब जो incident हो आता है उसके बारे हैं बोचता है Kim का friend Kim को कहता है कि dance करना यह एक अलग ही art है एक दूसरे में आप खुल मिल जाते हो और music के साथ नाचते हो हम जब dance करते हैं तो इससे बहुत ही खुशी होती है इसलिए मेरे पास मेरी सब clients आती है वो सिर्फ अपने आप के लिए आती है नेक्स दिन जब आता है तो Lee Soo Kim, Woo Jin और Jong यह दोनों families मिल कर picnic पर जाने वाले होते है यह जब वहाँ आते हैं तो Woo Jin Kim के जो war के किस्से थे इसके बारे में बात करने लग जाता है इससे वो बहुत impressed होता है तो इस details में समझा रहाता है Lee Soo के सुनना अच्छा नहीं लगता बहुत ही uncomfortable हो जाती है और वहाँ से चली जाती है Woo Jin भी toilet के लिए वहाँ से उठकर चला जाता है Kim और Jong यह दोनों अकेले होते है Kim Jong से कहता है कि weird है पर मुझे तुमसे ही पूछना है क्या तुम मेरे साथ dance पर आ सकती हो यह फिर embarrassed हो जाता है और खेता है कि बहुत stupid है Jong कहती कि नहीं जबसे तुम मेरे birds देखने के लिए आये थे और hospital में जब तुम मुझे मिलने के लिए आये थे तबसे मैं तुमारे बारे में ही सोच रही हूँ Woojin और Kim यह दोनों music room में होते है यह जो music सुन रहे होते है इसे Woojin को बहुत ही जादा interest होता है यहाँ पर Kim का एक friend आता है इसका नाम Hux होता है यह भी उसके साथ war में ही था इसे देखकर यह बहुत ही surprised होता है यह जो music room का owner है कि Kim को हक्सुसे जादा बात नहीं करने देता यह उसे एक कोने में लेकर जाता है next scene में हमें दिखता है कि Jong एक tailor के पास आई हुई है वो party में जा रहे होती है तो एक dress वो buy कर रहे होती है यह tailor उसे कहती है यह जो dress तुम buy कर रही हो यह बहुत गलत लगेगा Jong केती है कि मेरे husband को इस तरह से dress चाहिए इसलिए मैं कर रही हूँ actual में जिस party में Eugene और Jong जाने वाले होती है वो एक बड़ा commissioner आने वाला होता है Eugene को अपने commissioner को impress करना होता है तो इसलिए वो Jong को इस तरह से dress बहनने के लिए बोलता है जब यह party में बोशते है तो Eugene का जो goal था यह success भी हो जाता है Commissioner Jong को ही देखता रहता है Commissioner कहता है कि जब मैं इतनी beautiful lady देखता हो तो मेरा फिर से दिल धढ़ने लग जाता है यहाँ पर Kim भी होता है और यह conversation हो सुन रहाता है Commissioner फिर Jong के साथ dance करना चाता है वो Kim को गाना लगाने के लिए बोलता है Kim को बहुत ही jealous में सुस होता है वो आपर तमाशा ख़ड़ा करना चाता है वो pretend करता है कि वो बहुत ही drunk है पर Commissioner मानता ने यह वो Kim की चाल सक्सेस नहीं होने देता जब Commissioner और Jong इन दोनों का dance खतम हो जाता है तो Jong कीम के पीचे-पीचे बात्रूमें आ जाती है Jong कहती है कि मैं तुम धोन रही थी Jong उसे कहती है कि अभी-भी जो तुम नहीं किया है क्या हो तुमने परपस से किया है Jong उसके पास आती है और दुने एक दूसरे को किस कर लेते है अब यह फिर से Housewife सिखाई गई है यह Jong के बारे में gossip कर रही होती है Jong की race के बारे में वो बात चीत करती है वो कितनी घटिया है यह वो बात ही करती है इसके बात जो rumors फैलाती है वो Jong के बारे में सब को कहती है वो कहती ही कि Jong के मदर और फादर जो थे यह war में थे war के बात यह refugee बन गए और यह Korea में आ गए यह मौंडन्स में रहते थे यही इसके जो फादर थे बहुत बिमार पढ़ गए और मर गए इसकी मदर इसे छोड़ कर चली गई थी यह तब छोटी ही थी इसकी मदर इनलो जो है इसने इसे काम पर रखा था इसकी हाउसमेड थी इसकी मदर इनलो ने फिर उसके बेटी की और जोंग की इन दोनों के शादी करवा थी इसे मदिनिन लौ उससे बहुत ही पसंद करती है यह सब इन ही कह रही होती है अब नेकसिन में music room में हमें किम दिखता है यह dance कैसे करना है यह सिक रहा होता है music room का owner इसे ठीक से सिखा नहीं पा रहा होता तो वह Хакцу भी होता है हकцу फिर इसे dance कैसे करना है इसे बोचता है किया तुम प्यार में हो किम कहता है कि क्या यह इतना object है हकसु कहता है कि तुमारी life में मुझे excitement लिख रही है अपने reason में मैं दिखता है किम और joung अपने families के साथ फिर से dinner करे होते है जब किम की wife और joung का husband पन ये दोनों वहाँ से चले जाते है तब किम पेपर लिखता है कि उसे बाहर जॉंग से मिलना है ये पेपर वो पढ़ती है और वो रख लेती है ये भी पेपर उसे एक लोकेशन बदा देती है ये दोनों एक दूसरे से मिलते है और एक जगा पर आ जाते है जॉंग की तारि जाने वाला है यह जान को कहकर वो चला जाता है जब रात होती है तो किम जान के पास आता है किम जब दर्वाजा खट कड़ता है तो जान कहती है कि मुझे नहीं लगता कि मुझे दर्वाजा ओपन करना चाहिए वो दर्वाजा खोल कर पुछती है कि तुमने डिलिबरेटली क किया है मेरे हस्बन को तुमने दूर भेज़ दिया है वो कहती कि हम जो यह सब कर रहे हैं यह गलत लग रहा है किम फिर वहाँ से चला जाता है किम मुजिक रूम में आता है और अपने फ्रेंड के साथ बहुत पी रहा होता है उसका फ्रेंड उसे पूछता है कि क्या हुआ है वो उसके साथ जो हो रहा है वे सब बढ़ देता है उसका फ्रेंड उसे कहता है कि यह जो सब तुम कर रहे हो यह बहुत ही गलत है किम इसकी मानना नहीं चाहता किम ने अपने वाइफ को भी दूर भेज़ दिया होता है किम का बढ़ड़े होने वाला होता है तो कुछ नेब जॉंग कहती है कि तुमने मुझे जो सब कहा ये मैं भी महसुस कर रही हूँ इसके बाद वो उसे बेडरू में लेकर आती है और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है किम जॉंग को म्यूजिक रूम में लेकर आता है और ये दोनों डांस करते है ये बीच पर जाते है और दोनों बहुत ही खुश होते है किम जॉंग से पुशता है कि तुमारी अपने हस्बंड के साथ रिलेशनशिप कैसी है जॉंग कहती है कि ये बहुत ही छोड़ी थी तब से मैं इसके घर पर काम करती थी जब मैं 13 साल की थी तो मुझे ये एक रूम में लेकर गया था इसने मुझे पर रेप किया था जॉंग और उसके हस्बंड की जो रिलेशनशिप है कि कुछ भी सही नहीं है वो कुछ भी महसूस नहीं कर बाती जब वो किम के साथ होती है तो वो पैर में होती है वो केती है कि तुम ही हो जिससे मैंने पैर किया है किम को कॉल आता है उसे पता जलता है कि जॉंग की जो मदर इनला है यह हॉस्पिटल में जॉंग फिर उसे हॉस्पिटल में लेकर जाता है एक्च्छल में जॉंग की मदर इनला बिमार नहीं होती है तो उसकी मदर होती है, यह कुछ ज़्यादा सिर्यस विमारी नहीं होती है जॉंग फिर अपनी मदर को देखकर वहाँ से जा रही होती है तो उसकी मदर इनला उसे रोक लेती है जॉंग की मदर इनला उसे कहती है कि मुझे पता है कि मेरा जो son है यह सही आथमीं नहीं है तुम में मेरी बेटी जैसी हो तुम पैर में हो यह मुझे पता है तुम यह जो सब कर रही हो इसे मैं तुमें रोकने वाली नहीं जॉंग की मदर इनलॉग ने उसे बच्पन से बला है इसके डॉर्टर की तरह ही होती है यह खुश रहे है ऐसा ही को चाहती है इसलिए इसको सपोर्ट हो करती है किम जॉंग को घर पर चोड़ने के लिए आता है जॉंग उसे कहती है कि मदर इनलाओ को सब पता चल चुका है जब मैं मेरी मदर इनलाओ से मिली तब मुझे realize हुआ कि मैं जो सब कर रही हूँ ये गलत कर रही हूँ मैं अब तुमसे फिर से नहीं मिल सकते मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ पर एक गलत है मैं तुम्हें भोलने की अब कोशिश करूँगी तुम्हें भी यही try करना है किम यह imagine नहीं कर पाता कि वो जॉंग की बिना रह सकता है वो बहुत डिस्टब हो जाता है उसे idea आता है कि अगर उसने जॉंग के पदी को frame कर दिया और वो जेल में जला गया तो जॉंग के साथ हमेशा रह सकता है किम का friend हाग सोजोता है यह illegal काम करता है इंपोर्ड एस्पोर्ड यह illegal तरीके से कर रहाता है तो इसकी मदद लेकर वो हुजीन को frame कर देता है हुजीन की मदर फिर custody में उसे मिलने के लिए आती है तो हुजीन कहता है कि मैंने यह सब नहीं किया इसकी मदर इसे believe करती है जब यह जौंग के पास होती है तो जौंग को कहती है यह मुझे पता है कि मेरे son नहीं यह नहीं किया वो जूट बोलता है यह भी मुझे पता है पर इस बार वो जूट नहीं बोल रहा तुमने यह सब करवाया है यह मुझे पता है तुम यह सब सही करोगी जोंग फिर कीम के पास आती है उसे अपने हस्बंड की मदद करने के लिए कहती है नेक्स सीन में हाउस वाइफ जो दिये बात करियो थी है जो अफा फैलवा थी है इससे हमें पता चलता है कीम का जो जॉब है वो अब स्टेड़ी नहीं रहा उसका जॉब जा सकता है उसे अंडर रिव्यू डाला गया है दूसरी हाउस वाइफ जो पूछती है कि ऐसा क्यू हुआ है वो तो बहुत अच्छा ओफिसर है तो यह कहती है कि वो मेडिकेशन पर था कीम ने उजीन को बचा लिया है वो जिन कहता है कि कीम कोई भी काम का नहीं है उसने मुझे ज़्यादा हेल्प नहीं की थी जॉआंग उसे कहती है कि तो मैं उसके बारे में ऐसे बात नहीं करने चाहिए कीम जब घर पर आता है तो उसके वाइफ उसे गॉग्रेचलेशन करती है क्योंकि आज उसका प्रोमोशन हो चुका है कीम का जॉब अंडर रियू था तो उसके प्रोमोशन के लिए था अब वो अलग जगा जाने वाला है वहाँ इनके सब फ्रेंड्स आयो होते है और यह सेलिब्रेशन कर रहे होते है यहाँ पर जॉग भी आई होती है जॉग बाहर बार भी को कर रहे होती है तो उसके पास कीम आ जाता है कीम उसे कहता है कि जहाँ मैरे ट्रांसफर हो रहा है वहाँ मैं हुजीन को भी लेकर जाओंगा यानि कि हम दोनों एक साथ रह सकते है जॉग कहती है कि उसके साथ नहीं जाने वाली कीम फिर उसपर चीट जाता है कहता है तुम्हारे बिना मैं नहीं रह सकता तुमने जिस तरह से मुझे भूला दिया है वैसे मैं तुम्हें नहीं भूला सकता जॉग फिर उसे जटक कर अंदर आ जाती है उसके पीचे पीचे कीम भी अंदर आता है और ये पूरा तमाशा खड़ा कर देता है इसी डिनर में उसे निउस मिलती है कि वो फादर बनने वाला है उसके वाइफ और जो वो ट्राय कर रहे थे एक फैमिली के लिए वो फैमिलcellent उसे मिलने वाली है पर इस सब और उसने तैस्स कर दिया है इसके बाद कीम के जो फादर इनलाव होते हैं इनके साथ वो बेटा हुआ होता है कीम ने जो भी किया था इसके वज़े से इसका प्रमोशन चला गया है इसके father-in-law से कहते हैं कि तुम फिर से जंग में चले जाओ तुम वहाँ जाकर एक दो साल रहोगे अपने आप पर reflect करने का तुम्हें समय मिलेगा ये भी इस पर बहुती चिट गए होते हैं कहते हैं कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरी बेटी भी pregnant है इसे इस situation का बहुती बुरा लग रहा होता है फिर भी अपने सनी लोग को और एक chance हो दे रहा होता है अब जब किम चला जाने वाला है तो जॉंग के पास आता है वो कहता है कि तुम्हारे husband से मुझे apologize करना है जॉंग कहती है कि वो अब यहाँ नहीं रहना वो सीगल चला गया है जॉंग और वो अब एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाते कि मुझे कहता है कि मुझे वियत नाम जा रहा हूँ तुम भे मेरे साथ चल सकती हो वो उसे बुछता है कि क्या तुम मुझे अभी भी प्यार करती हो वो कुछ भी बोलती नहीं किम कहता है कि तुम्हारे बिना में जी नहीं सकता मैं सफोकेट हो रहा हूँ इसे जो दर्थ है वो अप ज़्यादा ही महसुस हो रहा है वो अपनी गन लेता है और अपने हाट पर रखता है और गोली शूट करता है निकसिन में हाउस वाइप सी जो कनवर्सेशन है इससे में पता चलता है कि किम बच चुका है जो गोली लगी थी इसके हार्ड के पास से चली गई थी इसके बात दो साल गुजर जाते है जौंग एक पारिटी में होती है उससे नीचे बुलवाया जाता है कुछ आर्मी के ओफिसर्स वहाँ आयो होते ये फिर उसे मैसेज देते है कि किम वार में मर चुका है किम वहाँ ओफिसर की तरह नहीं गया था आर्मी के जो सब लोग थे उन्हें वार में वहाँ जाकर वो हेल्प कर रहा था वो अगर वहाँ ओफिसर होता तो बच जाता पर उसे बचना नहीं था वो लटते लटते ही मर गया था किम का नाम भी इन लोगों को पता नहीं था किम मरने के बाद इसके पॉकिट जब इन्होंने चेक की है तो उसमें जॉंग और किम इन दोनों के फोटो थी इसके बाद वो जॉंग को ट्रैक करते गरते यहां तक आ चुके है जॉंग ने किम को पताया था कि उसे कभी भूलना नहीं है किम ने अपना वादा निभाया था जॉंग की उनिस मिलती है तो फुट फुट कर रोने लग जाती है यहां मूवी खतम हो जाती है पर अगर हम कैरेक्टर के बारे में सोचे तो किम डिस्टब था जब वो वार में गया था बहुत सारे लोगों को उसने मारा था तो इससे वो सही से जी नहीं पा रहा था उसके पास सब कुछ था उसकी वाइफ थी और उसे लास में पता चला था कि उसे बच्चा पे होने वाला था उसे बहुत सारे चांसेस मिले थे कि अपने लाइफ को वो सही कर सकता था जो एक कर रहा था एक गलत कर रहा था उसके फ्रेंड नी भी उसे बताया था यह गलत है पर यह मानने नहीं वाला था जौंक के साथ जब वो था तब उसे एक कमफर्ट मिल रहा था इसी कमफर्ट के लिए उसे अपसेस्ट हो चुका था अगर आप अपना कमफर्ट किसी दुसरे आदमें ढूंडते हो तो यही अपनी लाइफ बरबात करते हो आप भी खुद को खुश रख सकते हो किसी और पर अपनी खुशी के लिए डिपेंड होना यह बहुत गलत है किम ने लास्ट में एक तरह की खुद खुशी ही कर ली अब अगर हम जौंक के पर में सुचे तो उसका पती भी सही नहीं था उसे वाइलेट करने वाला जो कुनेगार था उससे उसकी शादी करवा दी गई थी जौंक ने कभी पैर महसूस नहीं किया था इसे वज़े से किम के पैर में उपड़ गई थी इसके बाद उसे रियलाइज हुआ यह वो जो कर रही है यह गलत कर रही है यह उसने सुधार नहीं कोशिश की पर किम तब तक बहुत ही अफसेस्ट हो चुका था इस मुवी में हमें गलत रिलेशनशिप की ट्रैजेडी दिखाई किया है यही हम आज का वीडियो खतम करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी ऐसी मुवीज लेकर आता रहे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्रेब कर दीजे बेल नोटिफेशन आइकोन में दमाना मत भूले आपको सब मुवीज मिलते रहे हैं हम फिर से मुलेंगे एक नई मुवीज के साथ तब तक के लिए धैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिए